ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से स्तक्बाल है आपके अपने पसंदीदा टीवी शो हिंदुस्ता हमारा में अब बारी है मकाम पेश करने की डॉक्टर सेयद ई हसनैन एक ऐसी अजीम शक्सियत है जिनका नाम जुबा पर आते ही एक ऐसे शक्स का अक्स उभरता है जिन्होंने मुल्क का नाम साइन्स की फील्ड में रोशन किया है और कई यूनिवर्सिटी और इंस्टिट्यूट को टॉप पोजिशन तक पहुचाया है आज के मकाम में हम आपको ऐसे ही शक्से रूबरू करवा रहे हैं उन्होंने अपनी जिद, मेहनत और लगन के दम पर ये साबित कर दिखाया है कि अगर इंसान के अंदर कुछ कर दिखाने का जजबा हूँ तो बड़ी से बड़ी मन्जिल भी उसके आगे सर जुका देती है डॉक्टर हसनेन आई आई टी डेली में बैलोजिकल साइंस के प्रोफेसर हैं मुल्क के तकरीबन सभी प्रेस्टीजियस साइंस अवार्ट से नवाजे जा चुके हैं जिसमें जीडी बिरिलावाट शांती सौरू भटनागर अवार्ट शामिल हैं और ये पद्म अवार्ट से भी नवाजे जा चुके हैं डॉक्टर हसनेन की पैदाइश बिहार के गया जिले में हुई और अपनी शुरुवाती तालीम भी इन्होंने यही रहकर हासल की हमारी पैदाइश बिहार के छोटे से शहर गया में हुई थी गया छोटा है लेकिन रिलिजिस पॉंट अव यू से बड़ा ही बहुती मशूल जगह है दिस इस प्लेस जहां गौतम बुद्धा गॉत इस इनलाइटनमेंट इस प्लेस जहां हमारे हिंदु भाई श्राद दे इनका बचपन गया की गलियों में गुजरा इन्हें बचपन से ही कुछ नया बनाने या यू कहें की नई खोच करने की चाहत थी इतना लगाव था के इसके बलबूते वो कुछ नया इजाद करने की लगन में जुटे रहते थे इनके वालिद साहब भले ही उर्दू के प्रोफेसर थे लेकिन उनका मानना था कि किसी इंसान की मुकम्मल शक्सियत के लिए उर्दू के साथ साथ उसे दूसरी जुबानों का सीखना भी जरूरी है हमारे वालिद साहब उर्दू के प्रोफेसर थे और रून एक चीज की हमें काफी इस्रार किया था he insisted on this that I must learn my own languages that is Urdu and also Arabic and Persian at the same time I must also learn Sanskrit तो एक पंडित रख करके हमें Sanskrit की शिक्षा दी गई थी और Sanskrit मने पढ़ी परिशन के साथ और हमारे वालिद साहब के यह कहना था कि India is our country we belong to India and we must listen to the value and cultures and ethos that this great nation has to provide प्रोफेसर होने के बावजूद भी इनके वालिद कभी इन से सक्ती से पेश नहीं आए एक बात का मैं कहूंगा कि हमारे वालिद साहब को हम पर काफी विश्वास था वो समझते थे कि यह he knows what he is doing and he knows what he is best in और इसी वज़े से उन्होंने कभी मुझे इसमें के लिए नहीं कहा कि तुम को यह बनना है यह बनना है मुझे बिलकुल खुली आजादी थी कि तुम जिसमें तुम समझते हो कि तुम्हारा रुजहान है जिसमें तुम्हारी ज्यादा इंटरेस्ट है दिल्चस्पी है उसी प्रोफेशन में जाओ तहजीब इन्हें विरासत में मिली थी मजभ इनके लिए जीने का एक सलीका था पांचों वक्त की नमाज अदा करने के लिए वो घर के पास की ही एक मसजिद में जाते थे बड़ा धार्मिक महौल था, धार्मिक भी था बट स्कलर महौल भी था, तो मैं नमाज की हमारी पाबंदेगी हुई है, हमारे फाइदर के साथ नमाज परते थे, हमारे महले में एक नई मस्जिद बनी थी, तो वहां मैं नमाज पढ़ने जाता था BSC की तालीम इन्होंने गया से ही पूरी की लेकिन इनकी मन्जिल कुछ और ही थी अपनी चाहत को मैसर जहां देने के लिए वो दिल्ली आ गए और JNU से Life Science Subject से MSC की डिगरी हासिल करने के बाद PhD की तैयारियों में जुट गए तालीम हासिल करने और कुछ नया सीखने की जिद इनके अंदर बच्पन से ही थी जुनांचे JNU के दिनों में इन्हें अपने प्रोफेसर की सोहबत सबसे अच्छी लगती थी क्योंकि इनका मानना था कि अपने गुरू के साथ रहकर आप पढ़ाई से अलहेदा भी कुछ सीख सकते हैं जो कुछ भी हम हैं यहां पर इसका बहुत बड़ा रोल जेनियू कर रहा है बहुत बड़ा रोल हमारे टीचर्स का बड़ा बहुत रोल रहा है चाहे वो स्कूल के टीचर्स हों एक दो टीचर्स का नाम में खास के लूँगा गया परसाद यह हमें यह फिजिक्स और मैथमेटिक्स पढ़ाते थे विचारे का एक्सिदेंट हो गया इस नो मोर वेरी यंग ही डाइड और जेनियू में भी कई प्रोफेसर्स से बहुत कुछ थी कहला कि वह चंद घंटों का ही की सो पत्राइश करती थी पीच्डी करने क के दौरान इन्होंने जेनियू स्टूडेंट यूनियन का इंतखाब लड़ा मैंने एक साल वहां जम के स्टूडेंट यूनियू की लीडरिशिप की मैंने इलेक्शन लड़ा उस जमाने में सीतारा मीचुरी हमारे प्रेसिडेंट थे मैं अपने स्कूल का नमाइंदा था मैं सोचता हूँ कि जो कुछ हमें आर्टिकॉलेशन की स्किल्स है ये जेनियू से आई है ये जो लीडरिशिप की जो मुझे जो ट्रेनिंग मिली वहाँ पर उस से आई है हसनین صاحب को सियासत रास नहीं आई महद एक साल के अंदर ही इन्होंने सियासत से तौबा कर ली पिएचडी की डिग्री हासिल करते ही इन्हें यूएस जाने का मौका मिला लेकिन इनके वालिश चाहते थे कि ये मुल्क में ही रहकर यहां के रहवासियों की खिदमत करें तो अमेरिका जाने का ख्याल इन्होंने अपने दिल से निकाल दिया और इन्होंने दिली यूिवरसिटी ज corr. फ्लिशिप के बैटा अभी मजजा नौकरी हांड हून और इनके बाद जोगे पता नहीं कि इनको एक तरह का ये था कि ये लल्का बाहर चला जाएगा तो शायद बाहर से लौट कर नहीं आएगा उसकी वज़ा ये भी कि उनका एक अपना भतीजा मतलम हमारे चेचेरे भाई दो चेचेरे भाई बाहर गए पढ़ने के लिए वापस नहीं आए इंडिया वहीं के होके रहा गया तो शायद ये दिल में उनके एक खटका सा लगा इसे बीच उन्हें रिसर्च वर्ट के लिए कनाड़ा जाने का ओफर आया इस बार वो मना नहीं कर पाए उसे बाह आए इस बाहर आए इस बाहर आए